नमस्कार दोस्तों, हमारे यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, Kurukshetra University के जो भी स्टूडेंट हैं उनके एग्जाम का सिलसिला शुरू हो चुका है, जो थर्ड, फिफ्थ, सेवन्थ और नाइन्थ सेमेस्टर के बच्चे हैं। तो दोस्तों, डेट शीट भी जो है ऑफिशियल वेबसाइट पर डाली जा रही हैं। आज भी कुछ कोर्स है जिनकी ऑफिशियल वेबसाइट पर डेट शीट डाली गई हैं। तो दोस्तों, 23 नवंबर 2021 को MSc mathematics third semester, MSc home science third semester और एमए म्यूज़िक थर्ड सेमेस्टर, तो इन तीन कोर्स की जो डेट शीट है वो ऑफिशियल वेबसाइट पे डाली गई हैं। जो भी इनसे संबंधित बच्चे हैं वो अपनी डेट शीट जो है ऑफिशियल वेबसाइट पे जाके चेक करें। तो दोस्तों, इनके एग्ज़ाम जो है दिसंबर से लेके जनवरी तक इनके एग्ज़ाम जो है ख़त्म हो जाएंगे और जो फर्स्ट सेमेस्टर के बच्चे हैं उनके एग्ज़ाम जो है फरवरी और मार्च महीने में होंगे, क्योंकि उनके एडमिशन जो है लेट लेट हुए हैं, जिसकी वजह से उनकी क्लासें जो है लेट शुरू हुई है। तो दोस्तों, अगर हम बात करें एमए म्यूज़िक की, तो एमए म्यूज़िक थर्ड सेमेस्टर और MPA third semester, MPA fifth semester और एमपीए सेवन सेमेस्टर, इनके एग्ज़ाम 8 दिसंबर से शुरू हो जाएंगे और लगभग 15-16 दिसंबर तक जो है, सॉरी जनवरी में जो है इनके एग्ज़ाम जो है ख़त्म होंगे। तो उसके बाद जो और भी कोर्सेज हैं उनके एग्ज़ाम की जो डेट शीट है वो डेट शीट जो है जल्दी ही आपको ऑफिशियल वेबसाइट पे देखने को मिलेगी। और अभी जो है कोई भी इसमें नहीं लिखा गया कि आपके जो एग्ज़ाम है, कोई नोटिफिकेशन नहीं आई है कि आपके एग्ज़ाम ऑनलाइन मोड से होंगे या फिर ऑफलाइन मोड में होंगे। दोस्तों, देखा जाए तो अब यूनिवर्सिटी जो है, यूनिवर्सिटी को पूरी तरीके से ऑफलाइन मोड में खोलने की तैयारियां हैं वो पूरी हो चुकी हैं। लगभग फर्स्ट ईयर के जो भी बच्चे हैं, फर्स्ट ईयर के बच्चों के लिए यूनिवर्सिटी को ऑफलाइन खोला जा रहा है, तो एग्ज़ाम भी आपके जो है ऑफलाइन मोड में ही लिए जाने की पूरी पूरी संभावना है। तो दोस्तों, बहुत से दोस्तों के मन में क्वेश्चन भी उठ रहे हैं कि हमारी जो स्टडी है वो ऑनलाइन मोड में हुई है तो एग्ज़ाम भी ऑनलाइन मोड में ही लिए जाएंगे। तो दोस्तों, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, आपके एग्ज़ाम जो है ऑफलाइन मोड में भी लिए जा सकते हैं, क्योंकि इस बार जो है कोरोना की जो डोज है वो सभी बच्चों को लग चुकी है। दोस्तों, अगर आपको इन्फॉर्मेशन अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन की घंटी को प्रेस करना ना भूलें, क्योंकि इस प्रकार की इन्फॉर्मेशन हमारे चैनल पर डाली जाती है। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।